भाई और भेनों, आज जब महायुटी के पच्छनम आओ रहा है, तो उसके पीछे बीचे पांच वरसी हमारी कार्य सकती है। हमारी कार्य सकती है। एक करब हमारी कार्य सकती, दूसरी करब उनकी स्वार्य सकती, दोनों का मुखार्णा है। और लोग कार्य सकती की पूजा करते हैं, लोग कार्य सकती को नफ्रस करते हैं। और यह अपने सब्सक्राइब करते हैं, इनके कारणा में एते हैं, जिन्से भारफ का अही जहने वालों को ऑक्सिजन दे पूझे, अभी दो मेना कहले जब भारत में जम्मु के स्वीर और लगास पे आजिकल 370 हटाने का फैंक ला लिया, जब वहां के गलीतों को, वहां की भेटियों को, वहां की महराओं को, देश या अंद्र राज्यों के तरह अधिकार दिये, तब एक पार फिर इनका स्वार से जब गया। आपको याँ है, इन लोगों ने किस किस तरह के बयां दिये थे, नाज भीर की घर्टी से, जब महराओं ने पुरे हिंदुस्तान को याद कराना चाहिए। आपको याद में जब भी आशिकर 370 शिक्टर का होगी, तो देश फीट में की जेश नेने का जिरोज करने वाले दुखों का, मजापुने वागरों का, उनके बयानों का जिक्र इद्यास में जरूर होने वाला है। कि याद जराता हो कि कैसा कैसा भोले थे मैं नाम नहीं दोपा उगा नाम आपको याद आगाए गा पूरे माहरास्थ को याद आगा फुरे ही टॉप्याद को याद आगा गाए दिया एक ने कहा था यह फैसला याने तेंचोच बाताने का फैंजला यह किजी की हच्च्चा करने देता है वाँ क्या भी नहीं है एक नेता ने कहा यह भारत की राजनिती का ताला भी नहीं है एक नेता ने कहा केंजरों ने जो फैसला लिया वो लोग कंद्र के खिला है एक और बड़े नेता ने कहा कि भारत में लोग कंद्रशी खत्ब हो गया एक और नेता ने कहा कि इस फैसले से राष्टी यह भुष्चा को खत्रा प्रादा हो गया है थाल्यों बहनों यह हमारे जरोजियों की फांचा था कि 370 का जरोज हमारी पांची का जन्र हुआ हुआ हम करते हैं हम अराजिकित के लिए नहीं करते हैं हम बेशनीकित के लिए करते हैं मैं आज आप लोगों से पूर्ता हूँ आप जमात नेंगे फिर से यह लोता कैसे लोग संद्र खतम हो गया मैं आपको पूर्ता हूँ क्या लोग संद्र खत्म हो गया है क्या लोग संद्र खत्म हो गया है क्या ऐसे बयान देखकर यह लोग आपके विश्वास को दोखा नहीं दे रहे थे क्या अपने अपने स्वार्थ में इन लोगों ने भारत के खिलाब काम करने वालों को जम करके मोखे दे भारत के निशाना अच्छा दोने के मैंने करिदे के जाए मैं आपको कुछ और बयानों के आज जलाता हूं। पूरी लंबी इस्ट्रेटी है जिए हर गनी मुहन्देवाला अनाफ्रा पोलता रहा हूं। कॉंग्रेट के इरेता ने बयान दिया था कि अगर कश्री में हिंदू होते तो बिजेट की सरकार ऐसा फैसला कभी नहीं करते हूं। इसी एकता और अखंडिता में तो उनको हिंदू-ुसल्मान ने जागता है। शेस्ट्रोफा देता है जो होता। कॉंग्रेट के इन और बेता ने कहा कि कश्री का मसला भारत के मां अंधुरूनी मसला नहीं है। आप सहमत है इससाथ सहमत है। ऐसा आप बोलने बाबों को माप पर जबने हैं जाँ। इस चुनाव में ऐसे लोगों को चूंचूंकर के सहजा दोगे कर ने जोगे। पक्काद होगे। कॉंग्रेट के इसके ही एक और दिश्ट देता ने कहा। कि ये देश को बर्वास करने माना फैसला है। तीन महीं होने आए, देश बर्माद हो गया जा। बर्माद हो गया जाए। ओंग्रेस के द्रेका ने कहां, कि आज की ता 3070 हटा कर हमने कश्टीर को खो दिया। खो दिया जाए जाए बाई। खो दिया जा। अगर आप तस्री जाना चाहिए तो तुझे बताईए मैं रोलना करता हूँ क्या बयान बाईटी करते हैं देश अजाब होने के बाद धिर्योग ने सर्वाधिक जमाए देश पर राज किया वे अधी बादे होलते हैं तो बादे पहर के हुंतों भाईव और भाणों मेरे पार स्कॉंजरेश और उसके जैसे सलों के तमाम देता होगे ऐसे बयानों के पूरी दिस्ट पढ़े देश की भाणाओं के खिलाप इन लोगों ने दिस्ट करके बयान दिया और उसे जिनाते जिनाते जैसे मुझे इसकी सस्कूबर तक यहीं रहता करके बोलना पड़ेता साथ्यों इन लोगों के बयानों इनकी साजितों को देश ने अप्धरी फाती देख लिया तेश इन्हें इसे किये की सजार लेगा लेकिन आज महारासे के पास सबसे पहले अफ़र आया है देश तो उनको सजा देने ही वाला है मोखे के इतजार में आपके तो मोखा दरवाजे पर आक़ए तर्सकन दे रहा है मोखा शांधिन बत दे रहा है आप देशी खावनाओं के खिलाब काम करने वालों को अवस्य प्धचा देगे मेरा आप पर फरोचा है मेरा आप पर प्रक्ति स्वाथ मेरा आप देश परक्ति पर होता है